नमस्ते मित्रानम। मी अमित्राहसाइप्षिन दे। मी प्रोफेसर आहे ज़ेस्प्यम बीएकी बार्शे मदे। आज आपन आनलेसिस ओफ्ट्रस जवरती पहला लेक्चेर ही आना रहोद। करोना वारस मुले आपन सर्वाज घरिया हाउद। तो या लड़ाई में आपन लेक्चेर होना रहे तो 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 अनलाइन है नेसा प्रित्न करतो है। तो आमदे में हाँ आनलेसिस ओफ्ट्रस हाँ सब्चेट हेतला है। पहलो लेक्चेर जाहे थे चामदे आपन खालील कंटेंट भगना रहोद। जाहे चामदे टाइप ऑफ रूफ ट्रस हे सथिल। हाउव तो डिसाइड दपर्फेट एंफर्फेट रस असल। अजम्शन सथिल। अनि मेथड़ ऑफ अनलेसिस सथिल। यह अनलेसिस ओफ्ट्रोज जाहे। यह कोना कोना लापलीके बिलाहे। तो यह स्वाइड सिविन चाइड डिप्लोमाचर विद दर्थन ना उप्यों गया है। फर्स्टेयर चाइड अल ब्रैंचेश चा मोलन न उप्यों गया है। अनि जे स्टोडेंट प्रप्रेशन करता है। यह मुपेसे चे प्रिलिम एग्जामनेशन सा डिजे। युपेसे एग्जामनेशन, गेट एग्जामनेशन की जे सिविल अनि मेकेनिकल चीविद दर्थन श्यक्तिल है सरवनना है उप्यों गया है। तो आपन पहलेंदा पोगयत की टाइप आफ रूफ ट्रसेस। कुटले कुटले आहे। वरीस्ट, फिफ पोस्ट्रस की जो सिक्स मीट्र स्पैन साथी यूज़ केला जातो। टानांतर है क्विन पोस्ट्रस, जो आपन स्पैन जोआ है तो 6 ते दाहां 10मीट्र ृा रेंजे मेरासल तर ट्विन पोस्ट्रस ही अपन यूज़ करतो। हाँ 4 पैनल डा है हाँ 6 पैनल डा है हाँ किंग फोस्ट्रस है हवे दुछ विजयर हमादे ट्राइंगूलर ट्रस जरासेल हवे द्रस्त त्या जश्टी ही गर छे दोण दा को लेस्ट आनिह हवी तरस्त विट फ्लैट्रस जरासेल तर त्या मेदे स्पैं आपन 6 तु पन मंताः कि जो span बेज दन 9 meter असे रही उज कहला जातो Flank Truss span अप्तो 10-20 meter असे रही Fan Truss कि जो span बेज दन 12 meter साथ ही इस पला जातो Compound Fan Truss span 24-27 meter साथ ही उज कहला जातो Compound French Truss कि जो span जाहे 20-30 meter साथ ही आपला जातो कुपाउंड कंपोउंड न्हत्र स्पान 20-30 मीटर स्थी वाक़ लागा ही यह प्रेट ट्रस है यह ट्रेंगूलर्स ट्रेथा ट्रिपढ़ खेंग़ूर कर ची thé था अनंतर है नॉर्ट लाइट ट्रस कि जो स्पैन 5-8 मेटर साथ युज खेला जा तो स्वैस्ट तूथ ट्रस्ट आप तो 5-8 मेटर साथ युज खेला जा तो मोडिफाइड स्वार्ट टूट स्पैन अप्टू एट टू 10 मेटर मॉनिटर ट्रस आता ही जिन नौर टाइप सा ट्रस है इस मुल्टीपल योज मद यह तर दाख लेला है मल्टी हाज ट्रस फरत मल्टीपल स्वाट टूट सट वाप लेला है और जो आपन इखड़े फ्लैंड टाइप ट्रस वाप लेता है अनि है सग्ड़े वगड़े ट्रस जाहे ते इंडस्टी मदे वगड़े लोकेशन ला जसे तुम्चे स्पैन अस्तिल त्या स्पैन नुसर ह आपन बेकले त्रटाइप फ्ल問 जाहे में यह चानक रापन भांगना रहोक त्यां धिद्ट्रशत एपर क्यों इंपर्फेट रोई ट्रसकर है कोश्यु कुलकली जाए फैक क्यों इंपर्फेट क्यों इंपर स्ट具 ट्रशाले हा आउ हऊटू डिशारा दो पर्फेट ओ और imperfect trust क्या आपना अता बगना रहाथ perfect trust और imperfect trust कसे और उन ठरेल it will be depends upon let us see very first of all perfect trust perfect trust perfect trust it is the perfect trust is that which made up of the number of member just sufficient to keep the in equilibrium महें कसे इसाद फिल it will be satisfying the equation ym is equal to 2 j minus 3 where ym is the number of member j is the number of joint मन्जे हे number of member हे कसे चे इक्वेलन अस्तिल तर 2 j minus 3 है एक्वेशन चाहिए क्वेट अस्तिल हेज दोर संख्या दोनी सारे ख्या स्तिल तर अस्तिल ट्रस यह एती कशा है perfect trust है मैं यह समदा for example ही ट्रस हेजए प्रस है ड्रस ट्रस नम्बस अस्तिल बर्स जाया कीट है एक दोन услов तीन अन् नमबस अप्रम्र अंस्तिल आएट है आएट तरीन remember at joint ahead then therefore m is equal to 2j minus 3 2 into 3 minus 3 it becomes 6 minus 3 means 3 this satisfies the equation m is equal to 2j minus 3 therefore this truss is a perfect truss now another is imperfect truss now when it is called imperfect when this equation m is equal to 2j minus 3 is not satisfying means this m either less than 2j minus 3 or m is greater than 2j minus 3 then it is called imperfect truss so this imperfect truss is again further classified into two types one is the deficient truss deficient truss now when it is called deficient truss when m is less than 2j minus 3 then it is called deficient truss and another is redundant redundant truss when m is greater than 2j minus 3 then it is called a redundant truss now here there are the two example let us consider this figure in this figure the deficient truss how it will be a deficient truss let us use this equation m is equal to 2j minus 3 now here count the number of the number of members 1 2 3 4 5 6 7 8 there are the 8 members now let us count the joints 1 2 3 4 5 6 there are the 6 joints now 8 is equal to 2 into 6 minus 3 now 12 minus 3 it becomes a 9 and here this equation 8 and here this equation is 8 it is less than 9 therefore m is less than 2j minus 3 therefore this truss is deficient truss now let us see here another truss now let us consider this figure now here also let us count the number of members 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 9 there are the 9 members now let us consider m 6 6 6 6 6 8 now let us consider m is equal to 2j minus 3 equation number of members are 9 now let us consider this 2 into 6 minus 3 12 minus 3 it becomes a 9 now let us consider this two times six minus 3 now here number of members 9 and this one is again 9 it means that now let us consider this another one 10 members let us consider 10 members 10 members 10 members now this value is greater than 9 therefore this truss is redundant here this m is greater than 2j minus 3 therefore this truss is redundant truss from this equation we are easily identifying whether the truss is deficient redundant or it is a perfect it means that for the perfect truss for the perfect truss m is equal to 2j minus 3 for imperfect deficient truss m is less than 2j minus 3 for redundant truss m is greater than 2j minus 3 ok now let us move for for the assumptions now let us move for the assumptions for the assumptions of truss analysis very first assumption is that all the members are all joints of trusses are as the fin joint to infinity to open with her jaj joint law it is allowed to rotate only for whomfulness translation finished not ever the rotation alone thats to as they join cells that and then happen in joint math which so physical assumption the lord is only act at joints पक्त जोइंट वरती लोड एक्ट होता है आप अपन कंसिडर करतो तिसरा जा है ट्रस इस पर्फेक्ट ट्रस मन जे कहा है तोर यम इस इकल टू जे मैनस त्री है इक्वेशन इसफाय होगी है दोनी वैल्यू सारे खेयर आती है तहला आपन पर्फेक्ट ट्रस मना रहा है तिसरा आपन आजून कुर वह थी फोर्ग वेट अर्ट इवेट अब्रस नेगलेकिड घॉर्ट टी अगर्टेट अज़ूर्ट now the next part that we have to see is the methods of methods of analysis त्या मादे चार मेथड़ त। वरी फिर्स्त method of joint second is method of section third one method of tension coefficient fourth one graphical method now today we have to proceed for the next lecture it we will be discussing about the method of joint and method of section okay thank you for today's lecture lecture number one okay lecture conclude करना परिमी एक संदेशितु माला देवी छेतो आस पसोन एक प्रतिद्न्या करा कि दर्वेस अपन एक हद प्रोड़क्ट कुटले ही खरीदी करता साल त्यावेस आपन स्वदेशी प्रोड़क्ट खरीदी करूं देशाची इकनोमे आनी बिजनेस घ्रो करना साथी इतुन पुड़े आपन चैनीज माल न गेता सगे देशी माल जो देशी वस्तु करेदी और्थी देशी वस्तु जांत नुन जांति धर्थेन्ट Thank you.